Hello friend, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम Ratio and Proportion के महत्वपूर्ण क्वेश्चन करेंगे जो अक्सर आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब हम अपने फर्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर वन देखिए, two natural number are in the ratio three ratio five and their product is two thousand one hundred sixty. The smaller number is. Question में आपको दे रखी है दो प्राकृतिक संख्याएं हैं और इन प्राकृतिक संख्याओं का Ratio आपको दिया है थ्री Ratio फाइव और इनका गुणनफल दे रखा है दो हज़ार एक सौ साठ ही। तो आपको छोटी संख्या बतानी है। जल्दी से आप कमेंट सेक्शन में इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व कर रहा हूँ। माना प्राकृतिक संख्याएं थ्री एक्स और फाइव एक्स हैं और दोनों संख्याओं का गुणनफल हमको दे रखा है two thousand one hundred sixty. Three x से फाइव एक्स को जब मल्टीप्लाई किया तो हमको मिला टू थाउजेंड वन हंड्रेड सिक्सटी, यानी fifteen x square is equal to two thousand one hundred sixty. तो x square is equal to two one six zero upon fifteen. Fifteen से हमने टू थाउजेंड वन हंड्रेड सिक्सटी में डिवाइड दिया तो हमको मिल गया वन फोर फोर, यानी x square is equal to one hundred forty four. तो x की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी वन हंड्रेड फोर्टी फोर का हम क्या करेंगे, स्क्वायर रूट निकालेंगे। x की वैल्यू हमारी ट्वेल्व आ गई क्योंकि जो ट्वेल्व होता है वह वन फोर्टी फोर का स्क्वायर रूट होता है। अब हमने पहली संख्या थ्री एक्स मानी थी, दूसरी संख्या फाइव एक्स मानी थी, तो हम क्या करेंगे, three x is equal to three multiply twelve, यानी जो पहली संख्या आ गई हमारी थर्टी सिक्स आ जाएगी। दूसरी संख्या हमने क्या मानी थी फाइव एक्स, यानी फाइव मल्टीप्लाई ट्वेल्व, यानी दूसरी संख्या हमारी क्या आ गई सिक्सटी। तो हमसे क्वेश्चन में पूछा था स्मॉलेस्ट नंबर बताओ, स्मॉलेस्ट नंबर हो जाएगा हमारा थर्टी सिक्स। अगर क्वेश्चन में हमसे पूछता कि ग्रेटेस्ट नंबर बताओ तो हमारा क्या आंसर क्या होता सिक्सटी। जिन बच्चों ने इसका आंसर थर्टी सिक्स दे रखा है उनका आंसर बिल्कुल सही है। अब मैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ता हूँ। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, the ratio between the present age of A and B is four ratio five. If the ratio between their ages four year, hence the become fourteen ratio seventeen, then what is the B age at the present. Question में आपको यह बताया गया है ए एंड बी की जो वर्तमान एज का Ratio है वह है फोर Ratio फाइव। आज से चार साल बाद इनकी जो एज का Ratio हो जाएगा वो हो जाएगा फोर्टीन Ratio सेवनटीन। तो आपको बी की प्रेजेंट एज बतानी है। अब मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहा हूँ। जल्दी से आप इस क्वेश्चन का कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए। क्वेश्चन में आपको ए एंड बी की एज का Ratio फोर Ratio फाइव दे रखा है। अब हमने माना ए की प्रेजेंट एज फोर एक्स है और बी की प्रेजेंट एज क्या हो जाएगी फाइव एक्स। अगर आज इनकी एज फोर एक्स है तो आज से चार साल बाद इसकी एज कितनी हो जाएगी ए की फोर एक्स प्लस फोर, और बी की एज हो जाएगी हमारी फाइव एक्स प्लस फोर, और इनकी एज का Ratio आपको दे रखा है फोर्टीन Ratio सेवनटीन। तो हम Ratio को अपॉन में लिख लेते हैं फोर्टीन अपॉन सेवेंटी। अब हम इसे मल्टीप्लाई करते हैं और देखते हैं इसको सॉल्व करके क्या आता है। अब सेवनटीन से फोर एक्स को मल्टीप्लाई करते हैं तो हमको मिल जाएगा सिक्सटी एट एक्स, और सेवनटीन से फोर को मल्टीप्लाई करते हैं तो हमको मिल जाएगा सिक्सटी एट। अब हम फोर्टीन से फाइव एक्स को मल्टीप्लाई करते हैं तो हमको मिल जाएगा सेवेंटी एक्स। अब हम फोर्टीन से फोर को मल्टीप्लाई करते हैं तो हमको मिल जाएगा फोर्टी एट। अब हम एक्स एक्स टर्मों को एक साइड लिखते हैं और विदाउट एक्स वाले को एक साइड लिखते हैं। हम सिक्सटी एट Minus forty eight is equal to seventy x minus sixty eight x, यानी हमको मिल जाएगा यहाँ पे टू एक्स, यहाँ पे मिल जाएगा ट्वेल्व। तो x is equal to आ जाएगा ट्वेल्व अपॉन टू यानी सिक्स। जब x की वैल्यू सिक्स आ गई है तो हमने क्वेश्चन में a की एज को फोर एक्स माना था और b की एज को फाइव एक्स माना था। तो क्वेश्चन में हमसे b की एज पूछी है तो क्या होगा, फाइव मल्टीप्लाई सिक्स यानी थर्टी ईयर b की एज हो जाएगी। अगर हमसे क्वेश्चन में a की एज पूछता तो हम फोर मल्टीप्लाई सिक्स करते ट्वेंटी फोर ईयर। I hope आपके समझ में आया होगा। जिन बच्चों ने इसका आंसर थर्टी दे रखा है उनका आंसर बिल्कुल सही है। अब मैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले मैं आपसे कहना चाहता हूँ, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को शेयर कीजिए। अब मैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ता हूँ। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, if A B ratio is equal to five ratio four and B C ratio is equal to three ratio two, then A ratio B ratio C ratio. यही क्वेश्चन में आपको फाइंड करना है। क्वेश्चन में आपको एक बार ए बी Ratio दिए दे रखा है, दूसरी बार बी सी Ratio दे रखा है। अब आपको तीनों का Ratio एक साथ निकालना है। मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहा हूँ। जल्दी से आप कमेंट सेक्शन में इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। क्वेश्चन में आपको सबसे पहले ए बी का Ratio दिया है, फिर बी सी का Ratio दिया है। तो आपसे क्वेश्चन में पूछा है अब ए बी सी का तीनों का Ratio बताओ। तो, तो सबसे पहले हम ए बी का Ratio लिखते हैं। तो क्या है ए बी का Ratio फाइव Ratio फोर। अब हम बी सी का Ratio लिखते हैं। तो बी सी का Ratio लिखने के लिए नेक्स्ट लाइन में लिखेंगे बी के और सी का Ratio कितना है, थ्री Ratio टू। क्वेश्चन में हमें बी का Ratio दो बार मिल गया है। अब हम इसको आपस में मल्टीप्लाई कर लेते हैं, फोर मल्टीप्लाई थ्री यानी ट्वेल्व हमको बी का Ratio मिल जाएगा। अब देखिए ए का Ratio हमें एक बार मिला है, अब लेकिन ए का Ratio यहाँ पे गैप है, तो हम क्या करेंगे, बी का Ratio को इसके नीचे लिख देंगे, ए के नीचे, यानी हम यहाँ पे थ्री लिख देंगे। और यहाँ पे देखिए यहाँ पे सी का Ratio क्या है, मिसिंग है। अब हम यहाँ पे बी का Ratio लिख देंगे, इसको हम अपने राइट साइड ले जाते हैं तो यहाँ पे फोर आ जाएगा। तो हम फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको मिल जाएगा फिफ्टीन Ratio ट्वेल्व, और टू को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको मिल जाएगा एट। यानी जो हमको नया Ratio मिला वो मिला fifteen ratio twelve ratio eight, यानी ए बी सी का Ratio आ गया fifteen ratio twelve ratio eight. जिन बच्चों ने इसका answer fifteen ratio twelve twelve ratio eight दिया है उनका आंसर बिल्कुल सही है। अब मैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ता हूँ। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, The ratio of age of two students is three ratio two. One is the older than other by five year. What is the age of younger student? दो विद्यार्थियों की एज का Ratio थ्री Ratio टू है। एक विद्यार्थी दूसरे विद्यार्थी से पाँच साल बड़ा है, तो आपको छोटे वाले स्टूडेंट की एज बतानी है। अब मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहा हूं। जल्दी से आप अपना आंसर कमेंट सेक्शन में दीजिए। क्वेश्चन में आपको दो विद्यार्थियों की एज का Ratio थ्री Ratio टू दिया है। माना पहले वाले विद्यार्थी की एज थ्री एक्स है और दूसरे वाले विद्यार्थी की एज कितनी होगी, टू एक्स। अब इनकी एज का डिफरेंस आपको दे रखा है फाइव, यानी three x minus two x is equal to five, यानी x is equal to five.
तो एक्स की वैल्यू हमारी फाइव आ गई है। अब हम फर्स्ट वाले विद्यार्थी की एज निकालते हैं, तो फर्स्ट वाले विद्यार्थी की एज क्या आएगी हमारी three x is equal to three गुणा फाइव यानी फिफ्टीन। हमसे क्वेश्चन में पूछा है यंगेस्ट विद्यार्थी की एज बताओ, तो यंगेस्ट के विद्यार्थी की एज कितनी है हमारी टू एक्स है, यानी two x is equal to two multiply five यानी टेन इसका आंसर होगा। जो बच्चे टेन इसका आंसर दे रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है। अब मैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ता हूँ। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, if 182 is divided in the ratio of 3 ratio 5 ratio 4 ratio 1 then the lowest part is। Sir में आपको 182 को डिवाइड करना है इस Ratio में, तो आपको सबसे लोवेस्ट वैल्यू फाइंड करनी है। अब मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहा हूँ, जल्दी से आप अपना आंसर कमेंट सेक्शन में दीजिए। क्वेश्चन में हमने 182 को इस Ratio में डिवाइड किया गया है। अब हमसे क्वेश्चन में पूछा है लोवेस्ट वैल्यू बताओ, तो सबसे लोवेस्ट वैल्यू Ratio की वन है, तो हम 182 को वन से मल्टीप्लाई करेंगे, बाकी सभी नंबर को ऐड करके 182 से डिवाइड कर देते हैं। इसका हम जब ऐड करते हैं तो हमको मिलता है थर्टीन। थर्टीन की डिवाइड 182 में देने पे 40 बार जाती है। थर्टीन की डिवाइड 182 में देने पे 14 टाइम जाती है। मीन्स सबसे जो लोवेस्ट पार्ट है हमारा, लोवेस्ट पार्ट आ जाएगा हमारा 14। I hope आपके समझ में आया होगा। जिन बच्चों ने इसका आंसर 14 दे रखा है उसका आंसर बिल्कुल सही है। अब मैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जाता हूं। यह क्वेश्चन हमारे आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा। अगर अभी तक भी आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जरूर लाइक कीजिए और साथ ही अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, what is the ratio of eighteen paisa and five rupees. आपको इस क्वेश्चन में 80 पैसा और फाइव रुपीज़ का Ratio बताना है। जो Ratio है हमेशा सेम यूनिट का निकाला जाता है, लेकिन इस क्वेश्चन में एक हमारे पास जो यूनिट है पैसा है, दूसरी यूनिट क्या है रुपया है। तो हमने रुपीज़ को किस में कन्वर्ट कर दिया, पैसे में। तो वन रुपीज़ is equal to होता है हंड्रेड पैसे, तो फाइव रुपीज़ is equal to हो जाएगा फाइव गुणा हंड्रेड यानी फाइव हंड्रेड पैसे। अब हमारे पास दोनों सेम यूनिट होगी यानी एटी पैसे और फाइव हंड्रेड पैसे। अब हम इसका Ratio निकालते हैं, तो Ratio निकालने के लिए एटी अपॉन फाइव हंड्रेड करेंगे तो जीरो से जीरो कट जाएगा, तो हमको मिलेगा एट अपॉन फिफ्टी। टू से दोनों नंबर में डिवाइड देते हैं तो डिवाइड हमारी एट में फोर बार जाएगी और फिफ्टी में ट्वेंटी फाइव बार जाएगी, तो हमारा Ratio आ जाएगा फोर Ratio ट्वेंटी फाइव। जिन बच्चों ने इसका आंसर फोर Ratio ट्वेंटी फाइव दिया है उनका आंसर बिल्कुल सही है। तो आप भी अगर हमारी लाइव क्लास के साथ जुड़ना चाहते हैं तो हमारी क्लास रोज़ साढ़े आठ बजे लाइव आती है। तो लाइव क्लास के साथ जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल नोटिफिकेशन का बटन को भी दबाइए, जिससे कि आपको लाइव क्लास का नोटिफिकेशन मिल जाए।